हेई असलाम अलएकुम माई यूटीब फामली वेलकम बैक टू दानिशा व्लाग आई होप आप सभी फिट एन फाइन होंगे सो दोस्तो आज अम्मी आप लोगों के साथ आमला के मुरब्बे की रेसिपी शियर करेंगी जो की आई रिली होप आप लोगों को परसंद आएगी सो चले लेट्स बिगिन दी रेसिपी सो हांजी दोस्तो यहाँ पर अम्मी ने पानी में हाफ केजी आमला और इसमें थोड़ा सा नमक एड़ करके उसे रात में ही भिगो कर रख दिया था तो हांजी दोस्तो अभी हो चुका है नेक्स्ट टे और अब अम्मी आमले को किचन टॉल की हेल्प से अच्छे से ड्राइ कर लेंगी तो हांजी दोस्तो पानी यहाँ पर अच्छे से बॉइल हो गया है और अब अम्मी इसमें आमले को एड़ करेंगी और अब इसे कम से कम पांच से दस मिनट के लिए अच्छे से बॉइल कर लेंगी तो अब सभी आमला अच्छे से बॉइल हो गया है और अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे तो हांजी दोस्तों यहाँ पर अम्मी आधा किलो आमले के साथ आधा किलो पिसी हुई शक्कर एड़ करेंगी सुहां जी दोस्तों यहाँ पर अम्मी कम से कम दो से तीन चमश पानी आध करेंगी बाकी फ्रेंड्स जरा सभी एक्स्ट्रा पानी एड़ करने की जुरत नहीं है क्योंकि फ्रेंड्स आमला पानी रिलीस करेगा और शक्कर भी केरमलाइज होगी इसलिए एक्स्ट्रा पानी एड़ करने की जुरत नहीं है झाल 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 तो हंची दोस्तों यहाँ पर हमारा आमला का मुरब्बा हो गया है रेडी और अब हमारा आज का व्लॉग यहीं पर एंड होता है और अब मैं आप लोगों से हमारे नेक्स्ट व्लॉग में मिलती हूँ सो तिल देन बबबाई अपीस अपना ख्याल रखें